तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो दोस्तों मैं बताऊं आप सभी को कि अभी एक कुछ अलग सा मॉब्स था, उसके हाथ में बोर्ड था, तो मैंने उसको किल कर दिया। और किल करने के बाद में मुझे पता चला कि अब मेरे विलेज पे फिर से एक बार रेड होने वाली है। पिछली बार भी एक बार रेड हुई थी और तब मैं जीत गया था। मुझे एक टोटेम ऑफ अनडाइंग मिला था, जैसे कि आप सभी को याद ही है। और अब आज फिर से यार रेड होने वाली है, लेकिन मुझे ये पता नहीं चल रहा है कि वो लोग किधर की साइड में है यार, क्योंकि अगर मैं अपने घर के अंदर जाता हूँ तो मुझे पता चलता है कि रेड शुरू हो चुकी है, लेकिन मैं इधर की साइड में उन्हें ढूंढ रहा हूँ कि भाई वो कहाँ पे है, लेकिन वो यहाँ पे मुझे आसपास कहीं पे भी दिखाई नहीं दे रहे रेड करने वाले। अभी मुझे चक्कर समझ में नहीं आ रहा यार कि आखिर वो लोग है कहाँ पे। अगर एक बार दिखाई दे जाए तब तो मैं फ़ाइट लूँ उनसे, लेकिन दिखाई नहीं दे तो मैं कैसे फ़ाइट ले सकता हूँ यार। वैसे अभी मेरे दिमाग में एक बात और आ रही है कि अगर आज भी मैं उनसे फ़ाइट जीत गया ना तो फिर उसके बाद एक और टोटेम ऑफ अनडाइंग मिल जाएगा मुझे। चलो यार एक बार घर के अंदर चल के देखते हैं। अब देखो जैसे ही मैं घर के अंदर इधर आया और यहाँ पे आने के बाद में रेड का वो आ जाएगा। देखो यहाँ पे ऊपर की साइड में लिखा आ चुका है कि रेड स्टार्ट हो चुकी है मेरे विलेज पे, लेकिन जैसे ही मैं बाहर जाता हूँ तो यहाँ पे नहीं आता है। मुझे लग रहा है कि मुझे पीछे की साइड में जाना पड़ेगा शायद, क्योंकि मैं मेरे घर में जब पीछे की साइड में जा रहा हूँ ना तो वहाँ पे लिखा आ रहा है रेड का, है ना। और अगर मैं आगे की साइड में इधर आ जाता हूँ तो रेड का वो हट जाता है। तो इस हिसाब से मुझे लग रहा है कि वो लोग पीछे की साइड में आए, जिधर की साइड अपना आयरन फार्म है। तो दोस्तों इधर आगे की साइड में जो अपने विलेजर का घर है वहाँ पे मैंने बिल्कुल पूरी तरह से चेक कर लिया, वो रेड करने वाले मॉब्स यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो अब मुझे पक्का यकीन हो गया, वो भाई सब दिखाई दे गए ना। अब ये यहाँ पे थे और मुझे पता नहीं था, मैं आगे की साइड में उधर चेक कर रहा था इनको। आज ज़बरदस्त फाइट होगी इनसे, क्योंकि पिछली बार मेरे पास में कुछ भी नहीं था, लेकिन आज भाई साहब मेरे पास पूरी तैयारी है। आज देखना तुम्हें कैसे उड़ा उड़ा के मारता हूँ मैं। चलो तो इससे मुझे एक एमरल्ड मिल चुका है। भाई काफ़ी कम एमरल्ड दिया इसने। वैसे इधर की साइड में अभी तक ये एक और है, इसको भी किल करते हैं जल्दी से। आज तो मैं है ना ज़्यादातर बो से तीर चला चला के इनको किल करूँगा, और देखना अपना बो कितना पावरफुल है। तो एक तीर में इनको डायरेक्ट उड़ा रहा हूँ मैं, और साथ ही साथ इनके आग भी लग रही है। चलो पहले किल ही कर देते हैं यार, उसके बाद में इनकी लूट भी उठा लेंगे। ये देखो एक ही तीर में काम तमाम हो गया इसका, तो ये बच गया थोड़ा। अगर हेड शॉट लगता है तो फिर भाई सब किल हो जाते हैं। चलो यहाँ पे भी थोड़ी ओके आर्मर है आयरन की, और इधर की साइड में आता हूँ मैं। एमरल्ड भी मिल चुके हैं, यहाँ पे भी एमरल्ड है। और एक को मैंने किधर किल किया था आ, मुझे याद नहीं आ रहा यार किधर की साइड में किल किया था। हाँ यहाँ पे किल किया था।
चलो तो इसकी भी सारी की सारी एक्सपी ले ली है मैंने, और साथ ही साथ मतलब एमरल्ड भी ले लिए यहाँ से। तो दोस्तों पिछली बार का आप सभी को याद ही होगा कि जब ये लोग रेड करने आए थे ना मेरे विलेज पे, तब मैं दो बार किल हुआ था इनसे, लेकिन उस टाइम क्या है तैयारी नहीं थी यार, लेकिन आज अपने पास में पूरी तैयारी है, ठीक है। तो ये उधर की साइड से आएंगे शायद, मुझे लग रहा है। मैं यहाँ पे खड़ा हूँ अभी, तो आने तो देखो उनको। अब दोस्तों यार वैसे तो देखो मैं बताऊं आप सभी को कि इन मॉब्स के मुझे नाम तो थोड़े बहुत पता चल चुके हैं, जैसे कि इवोकर होता है, pillager होता है, रेवेजर होता है और साथ ही साथ वेंडिकेटर होता है। लेकिन मुझे यह नहीं पता यार कि मतलब इनमें से कौन सा किस नाम का है, ठीक है। बस इनके नाम ज़रूर पता है, यही लोग रेड करने के लिए आते हैं अपने विलेज पे। तो अभी मुझे फ़िलहाल ये लोग दिखाई दे गए हैं, काफ़ी दूर है यार ये लोग। मैं गोल्डन एप्पल खा लेता हूँ। चलो तो अभी आगे की साइड में चलते हैं। ये लोग यार इतनी दूर ही क्यों रुक गए ये मुझे पता नहीं चला, आगे तो बढ़ना चाहिए था इनको वैसे। चलो तो इसने कुछ एक इंचांटेड बुक दी है मुझे, और बाकी लोग अच्छा एक ये इधर की साइड में, पहले इसको किल करता हूँ मैं। इस बार स्वॉर्ड से किल करने की ट्राई करता हूँ यार। वैसे स्वॉर्ड से है ना थोड़ा मुश्किल हो, होता है मुझे ऐसा लग रहा है। चलो तो कोई बात नहीं, हम अपना बो ही काम में लेते हैं यार। वो तो उधर की साइड में भाग गया, पहले इसका ही नंबर लेते हैं। चल भाई एक खा लिया, ये दूसरी भी खा लिया यार, डायरेक्ट उड़ ही रहे अब तो ये है ना। वैसे यार दोस्तों आज मैं कह सकता हूँ कि आज इनमें और मुझ में बराबरी की टक्कर होगी, क्योंकि पिछली बार जब ये लोग मेरे विलेज पे रेड करने आए थे तब मेरे पास में इतनी तैयारी नहीं थी और ये लोग पूरा का पूरा मतलब झुंड बना के आ रहे थे। लेकिन आज मतलब कि अभी तक तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा है और एक बार भी मैं किल नहीं हुआ हूँ। लेकिन आगे की रेड थोड़ी और भी ख़तरनाक रहेगी मुझे पता है, क्योंकि आगे वो भी आते हैं, मतलब यार उन उनको क्या बोलते हैं, किसका क्या नाम है मुझे इतना नहीं पता यार। बट वो सांड जैसे जो आते हैं ना वो बड़े यार ख़तरनाक होते हैं, मुझे यही लगता है। तो उस उनसे बचना पड़ेगा एक तो मुझे, और एक वो कुछ चुड़ैल जैसी कुछ आती है उससे बचना पड़ेगा। चलो इस बार ये लोग इधर की साइड से आए, वाह यार मतलब जगह बदल देते हैं हमेशा ये खुद की। और ये देखो ये सांड भी आ चुका है इस बार तो। चलो पहले तो इसे ही किल करते हैं क्योंकि इसकी हेल्थ कुछ ज़्यादा ही रहती है यार। और देखो ये आगे बढ़ता जा रहा है, आग तो लगी हुई है इसके, लेकिन फिर भी आगे बढ़ता जा रहा है ये। मुझे पता था ये लोग भी मौका देख के ही हमला करेंगे, लेकिन अपनी हेल्थ एक बार देखो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं जा रही है यार इनसे आज तो, क्योंकि ये लोग अब अपना कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते हैं। चलो तो इससे भी एमराल्ड मिल चुके हैं। और अब तीसरी बार ये कहाँ पे आएंगे, तीसरी बार या चौथी बार मुझे इतना तो याद नहीं है, लेकिन हाँ भाई आने दो जितनी बार भी आए। तो अभी मुझे थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा कि ये लोग अब कहाँ से आएंगे, जहाँ से भी आएंगे वहीं से फाइट लेंगे इनसे। वैसे दूर दूर तक मैं अगर देख रहा हूँ तो मुझे दिखाई तो नहीं दे रहे यार ये, आखिर हो कहाँ पे सकते हैं ये।
यार कौन मारा? ओ भाई साहब ये यहाँ पे खड़े थे पूरे के पूरे, मतलब आ भी चुके हैं। मुझे लगता है कि दोस्तों ये दूर से आते नहीं है, ये डायरेक्ट स्पॉन होते हैं। चलो कोई बात नहीं। और यहाँ पे मुझे एक चुड़ैल भी दिखाई दे रही है, चलो इसको यहाँ से किल कर सकते हैं क्या? नहीं यार ये बच जाएगी, अंदर ही चलना पड़ेगा अब मुझे इस बार। मतलब ये अपनी घर की जो बाउंड्री है उसके अंदर स्पॉन हुआ है। लेकिन यार दोस्तों जितना मुझे याद है ना, पिछली बार मैं इन लोगों को देख रहा था ना तो ये दूर से आ रहे थे, इतना मुझे याद है। तो इसने कुछ पॉइजन जैसा डाल दिया मुझ पे यार, इनको दूर से किल करना पड़ेगा, मैं कुछ ज़्यादा ही पास में चला गया। इसको भी किल करते हैं। ओ भाई साहब फिर से एक और बोतल फेंक दी इसने। यार अब हेल्थ जाएगी अपनी ज़्यादा। वैसे सभी को यहाँ से मैंने किल तो कर दिया है, लेकिन अभी मैं गोल्डन एप्पल खा लेता हूँ। पता नहीं यार इसने क्या फेंक दिया मुझ पर, तो उससे हेल्थ जाए जा रही है लगातार। पहले इनका असर थोड़ा कम होने दो, उसके बाद मैं बाहर जाऊंगा, क्योंकि वो लोग शायद इस बार हाँ बाहर की साइड में ही है। यार वैसे तो ये एक ही दिखाई दे रही है अभी तो मुझे, इसको तो किल कर सकता हूँ यहाँ से मैं, ये आगे बढ़ेगी उससे पहले ही चला देता हूँ। चलो तो अभी तो सारा का सारा मामला साफ़ हो चुका है। इससे क्या मिला है वैसे? गन पाउडर मिला है शायद थोड़ा सा। तो दोस्तों अभी मैंने बाहर की साइड में देख लिया है, वो लोग अब दोबारा जब आए हैं तो वो अपनी घर की बाउंड्री के अंदर आए हैं, तो इसलिए मुझे भी अंदर ही जाना पड़ेगा। और वैसे भी देखो बाहर अगर ये लोग आते तो फाइट लेना थोड़ा मुश्किल हो जाता, क्योंकि अब रात होने वाली है, तो रात को क्या है मॉब्स भी कुछ ज़्यादा ही आ जाते हैं, फिर फिर क्या है मॉब्स से भी फाइट लेनी पड़ती है मुझे। और वैसे यार इनको थोड़ा मतलब दूर से ही तीर चला चला के कम करता हूँ, क्योंकि वहाँ पर जाऊँगा ना तो मेरी हेल्थ कम होगी। चलो पहले तो इसे ही किल करता हूँ मैं। ओके तो ये तो किल हो चुका है और अब इसकी बारी है। ओ भाई साहब यार ये ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक, इसका नाम शायद इवोकर होता होगा, वैसे मुझे पता नहीं है यार। ओके चलो तो यहाँ पे सिर्फ एक्सपी मिली क्या यार? ओके, और यहाँ पे टोटेम ऑफ अनडाइंग भी मिल चुका है मुझे। चलो तो अभी अपने पास में दो टोटेम ऑफ अनडाइंग हो जाएंगे और साथ ही साथ यहाँ से एमरल्ड भी ले लिए है। और कोई बचा क्या? तो यार कोई ना कोई तो है अभी तक बाकी। एक बार मैं गोल्डन एप्पल खा लेता हूँ, उसके बाद में देखते हैं। तो कहाँ पे है कोई छुपा बैठा, एक बार इधर उधर घूम के देखता हूँ यार मैं। यार है तो कोई नहीं, बाहर की साइड में हो सकता है क्या? बाहर की साइड में जाके देखना पड़ेगा शायद, मुझे ऐसा लग रहा है। एक बार बाहर चलते हैं हम लोग। तो बाहर की साइड में तो वैसे कोई भी नज़र नहीं आ रहा है मुझे। चलो तो अभी दिखाई दे गया है यार मुझे, यहाँ पे छुप के बैठा था वो, देखो। तो ये बिल्कुल मेरे सामने था लेकिन थोड़ा छुपा हुआ बैठा था बचने के लिए, लेकिन अब दिखाई दे गया है तो इसे भी किल कर देते हैं।
शायद मुझे लगता है कि ये लास्ट होगा अब, उसके बाद में, क्योंकि अब लास्ट में टोटेम ऑफ अनडाइंग तो मिल चुका है। हाँ तो चलो अभी हम लोग जो फाइट है वो जीत चुके हैं और अपनी विक्ट्री हो चुकी है। वैसे यार दोस्तों इन लोगों से आज बराबर की टक्कर हुई मेरी और आज मुझे ज़रा सा भी मतलब फ़र्क नहीं पड़ा इनसे फ़ाइट लेने में। पिछली बार तो मुझे थोड़ी दिक्कत आई थी और देखो पिछली बार थोड़ा बहुत साथ अपना गोलेम ने भी दिया था, लेकिन इस बार इधर की साइड में एक भी गोलेम नहीं है, तो मैंने खुद ने फ़ाइट ली है सभी से और आसानी से फ़ाइट ले ली, इतनी ज़्यादा दिक्कत आज तो मुझे नहीं आई है। तो देख लो ये तीन तो मुझे इंचांटेड बुक मिली है, साथ ही साथ टोटेम ऑफ अनडाइंग मिला है और, और तो बाकी ऐसे सब कुछ नॉर्मली मिला है। तो ये इंचांटेड बुक कुछ खास मिली है, इसमें शार्पनेस, फॉर्ट्यून और इफिशिएंसी ये सब कुछ लगी हुई है, तो ये बढ़िया है, वैसे काम आ जाएगी आगे जाके शायद। और टोटेम ऑफ अनडाइंग तो मैं रख देता हूँ यार अभी चेस्ट में संभाल के। अब अपने पास में दो दो हो गए ये। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस वीडियो पे 500 लाइक का एम बोर्ड लगा रहा हूँ मैं। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।